हेलो फ्रेंड्स आज हम पढ़ेंगे पॉयम माई लास्ट डचेज रोवर्ट ब्राउनिंग की है और जो ये माई लास्ट डचेज पॉयम है इसका जो फस्ट पब्लिकेशन हुआ था वो 1842 में हुआ था जब ये पहली बार पब्लिश हुई 1842 में तो इसका टाइटल था वन तो इसका टाइटल होगया था तब इसका टाइटल हो गया था माई लास्ट डचेज फरारा जैसा कि पोयम का नाम है ड्रेमेटिघ रोमांसेज और लिक्स इस बोलिज़ में पब्लिश हुई थी, नेक्स्ट वार जब यह पबलिश हुई 1863 में, तब यह ड्रेमेटिक रोमांसेज में पबलिश हुई थी, जो रोवर्ट व्राउनिंग का बॉल्यूम है, ड्रेमेटिक रोमांसेज तब यह पबलिश हुई थी, और इसका जो टाइटल हो, सेम यही रहा था, फेरारा, अधरा, माश्य समझे तो वह है, अलफांसेज सेकेंड, 1533 में, उसकी साधी होती है, ल्यूकरेजिया डि मैडिसी से, 1558 में, जब वो 14 यहर्ज की थी, और ड्यूक था, 25 यहर्ज का, इनकी जो ल्यूकरेजिया डि मैडिसी है, ड्यूक की वाइफ ड्यूकरेज हो जाती है, तो डचेज है इसकी death हो जाती है 1561 में जब ये 17 years की थी ऐसा कहते हैं कि इनको जो लुक्रेजियटी उन्हीं का नाम क्या है messenger यह है निकूल निकलोज मैड्रूज नाम का messenger आता है जो किसका messenger है Penand and first का Penand first है ुआतो आयरोल का counter kur immediately first इसका messenger है निकूल दिख दर मेंड्रूज कि किसली आता हैं जो यह तैरल का count है इसकी बेटी है बार बारा इसकी साधी का प्रस्ताव लेकर ये messenger आता है किसके पास ड्यूक के पास इसकी तो death हो गई है ये बिडुर हो गया है बिडुर हो गया है तो ये count of टाइरोल अपनी बेटी बार बारा की साधी का प्रस्ताव के साथ वेजता है messenger निकोलोज मेडरूज को ड्यूक को फेरारा के पास तो वो messenger को जो ड्यूक है messenger को art gallery में ले जाता है और बहाँ पे जाके अपनी जो duchess थी पहले वाली उसकी picture दिखाता है तो बहाँ से ये poem start होती है और क्या है देखो friends इस poem में ये poem dramatic monologue में लिखी गई है dramatic monologue forum में लिखी ये क्या होता है dramatic monologue forum ये होती है कि इसमें जो speaker है एक ही speaker होता है और बाकी के listener कितने भी हो सकते हैं लेकिन speaker एक ही होता है जो speaker है बही सब की बातों को कहता है जो listener होता है उसकी बात को भी स्पिकरी बोलता है ये ड्रेमेटिक मोनोलोग होता है इसमें इस पॉयम में 28 राइमिंग कपलेट्स है अर्था 56 लाइन्स है और वो किसमें लिखी गई है इंबिक पैंटामीटर में जब कपलेट इंबिक पैंटामीटर में लिखे जाते हो तो जब राइमिंग कपलेट इंबिक पैंटामीटर में लिखे जाते हो तो उन कपलेट्स को हम कहते है हैरोइक कपलेट ठीक है फ्रेंड्स